हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. And इस वीडियो में हम बात करेंगे बीकॉम प्रोग्राम का जो सिलेबस है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंडर, जिन्होंने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है अभी रिसेंटली फ़र्स्ट सेमेस्टर में, तो उन स्टूडेंट्स के बीकॉम प्रोग्राम के सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे कि टोटल कितने सब्जेक्ट्स हैं आपके पास, किस सब्जेक्ट में कितने यूनिट्स हैं और आपको क्या-क्या पढ़ना है। ठीक है, इससे पहले मैंने BA English ऑनर्स और बीकॉम ऑनर्स का जो है सिलेबस एक्सप्लेन किया था। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा है तो वो वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए अब हम स्टार्ट करते हैं बीकॉम प्रोग्राम का जो मेन सिलेबस है हमारा। ठीक है, तो देखो बीकॉम प्रोग्राम में आपके टोटल तीन मेन कोर सब्जेक्ट होंगे। ठीक है, पहला रहेगा आपका Business Organisation and Management, दूसरा रहेगा आपका बिजनेस लॉ और तीसरा रहेगा आपका Financial Accounting. ठीक है, तो अब आप सोच रहे होगे कि मैम ये तो बीकॉम ऑनर्स से बिल्कुल मिलता जुलता है, तो बिल्कुल सही बात है। बीकॉम ऑनर्स में भी जो दो मेन कोर है, बिजनेस लॉ और Financial Accounting, और बीकॉम प्रोग्राम में भी दो मेन कोर आपका रहेगा, एक रहेगा बिजनेस लॉ और एक रहेगा Financial Accounting. तो उस पर तो हम बाद में आएंगे, पहले सबसे पहले बात करेंगे हम हमारे पहले मेन कोर सब्जेक्ट की, मतलब डीएससी वन की, Business Organisation and Management. इसकी जो क्लासेस है मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड कर रखी है, अगर आप लोग चाहो तो वहाँ से जाके क्लासेस देख सकते हो और अपनी स्टडी को जो है वो कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि एसओएल के भरोसे मत बैठना कि वो क्लासेस प्रोवाइड करवाएंगे, वो आपको बुक्स प्रोवाइड करवाएंगे, इसके भरोसे तो बिल्कुल भी मत बैठना। अपनी स्टडी खुद से करो। मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है लास्ट ईयर की, आप उसमें अपने यूनिट को मैच करो, यूनिट अगर मैच हो रहा है तो उसके अकॉर्डिंग अपनी क्लासेस स्टार्ट करो, अपने नोट्स बनाने स्टार्ट करो। साथ में फर्स्ट ईयर का फ़र्स्ट सेमेस्टर का टेलीग्राम डिस्कशन ग्रुप भी है हमारा, उसको ज्वाइन कर लो ताकि आप लोगों को अगर किसी भी तरह से कोई डाउट रहे तो आप लोग आपस में डिस्कस करके उसे क्लियर कर पाओ। ठीक है, तो चलो बात कर लेते हैं हमारे डीएससी वन की, Business Organisation and Management की। इसमें आपको टोटल कितने यूनिट्स पढ़ने हैं, तो देखिए इसमें आपको टोटल पाँच यूनिट पढ़ने होंगे। सबसे पहले यूनिट में आपको इंट्रोडक्शन बताया जाएगा कि ऑर्गेनाइजेशन का क्या रोल होता है, मैनेजमेंट का क्या रोल होता है एक ऑर्गेनाइजेशन में, नेचर्स क्या क्या होते हैं मैनेजमेंट के, है ना, इन सब चीज़ों के बारे में बता-, बताया जाएगा आपको। उसके बाद यूनिट टू की अगर बात करोगे तो बिजनेस इन्वायरमेंट के बारे में आपको बताया जाएगा। ठीक है, बिजनेस इन्वायरमेंट क्या होता है, एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको, अ, यूनिट टू में पढ़ने को मिलेगा। उसके बाद यूनिट थ्री रहेगी आपकी प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग। आपको याद होगा इलेवेंथ क्लास में आप लोगों ने ये सब ऑलरेडी पढ़ा होगा, प्लानिंग क्या होता है, ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है, डायरेक्टिंग क्या है, कंट्रोलिंग क्या है, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ी है इलेवेंथ क्लास में, राइट। गलत तो नहीं बोल रही हूँ मैं, पढ़ा होगा ना आप लोगों ने। लेकिन हाँ, वहाँ पे आपने ओवरव्यू लिया होगा, यहाँ आपको डीपली स्टडी करनी है इन सभी टॉपिक्स के बारे में। तो यूनिट थ्री आपका प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में क्या इम्पोर्टेंस है प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग की, किसी भी कंपनी में, किसी भी कॉर्पोरेट ऑफिस में क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। उसके बाद आप पढ़ोगे यूनिट फोर में डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग, ठीक है। उसके बाद आपका लास्ट यूनिट रहेगा आपका यूनिट फाइव। इसमें आपको बेसिकली मैनेजमेंट वगैरह के बारे में बताया जाएगा, कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताएंगे। इसमें नोट करते हुए चलना कि किस यूनिट में आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्योंकि आप लोग ये जो पीडीएफ है ना, ये अभी तक आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं है। जो एसओएल की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर अभी तक ये एसओएल ने अभी तक आपकी पीडीएफ प्रोवाइड नहीं किए हैं, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड नहीं किया है। ये मैं आपको अदर वेबसाइट से ढूंढ के आपको बता रही हूँ, तो इसलिए आप अपनी कॉपी में इसके नोट्स बनाते हुए चलना। ये बहुत सारे अलग अलग कोर्सेज के सिलेबस जो है वो मिक्स है, तो इसलिए मैं आपको सेपरेट पीडीएफ प्रोवाइड नहीं कर पाऊँगी इसका, तो आप लोग खुद से इसका पीडीएफ जो है वो बनाते हुए चलिएगा, ठीक है। पहला हमारा कंप्लीट हो गया D S C one. D S C one में मैंने बता दिया बी यू एम के टोटल पाँच यूनिट्स है आपके, और पाँचों यूनिट क्या क्या हैं ये बता दिया मैंने आपको। अब हमारा आता है डी एस सी टू, मतलब मेन कोर्स सब्जेक्ट आपका टू, बिजनेस लॉ। तो बिजनेस लॉ जो है इसमें आपके टोटल कितने यूनिट्स है, इसमें भी आपके टोटल पाँच यूनिट है। अब एक और इम्पॉर्टेंट बात बता दूं मैं आपको कि बिजनेस लॉ जो बीकॉम प्रोग्राम वाले स्टूडेंट्स का है और बिजनेस लॉ जो बीकॉम ऑनर्स वाले स्टूडेंट्स का है, उन सभी के जो जितने भी यूनिट्स हैं वो बिल्कुल सेम है। तो ऐसा कंफ्यूज मत होना कि मैम आपने बिजनेस लॉ की क्लास दी है ये तो बीकॉम प्रोग्राम की है, या मैम ये तो बीकॉम ऑनर्स की है। यूनिट्स को मैच करो, यूनिट मैच हो रहा है, टॉपिक्स मैच हो रहे हैं, तो वो आपके लिए भी है। तो इसलिए मैंने आपको बता दिया बिजनेस लॉ बीकॉम प्रोग्राम और बीकॉम ऑनर्स दोनों का कम्प्लीटली सेम है, राइट। तो पहला यूनिट क्या है इसमें आपका, द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872। अब इसके अंडर क्या क्या आता है, क्या मीनिंग है इसके, है ना, इन सब के बारे में आपको बताया जाएगा कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो था 1872 वो क्या था। ये भी आपको इलेवेंथ में पढ़ाया हुआ होगा, तो आप इसको भी लेके कंफ्यूज मत होना। ये आपने पढ़ा है ऑलरेडी बिजनेस में, आपकी बिजनेस स्टडी जो थी इलेवेंथ में उसमें ये चीज़ें ऑलरेडी बताई हुई थी, ठीक है। उसके बाद डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट क्या क्या होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा यूनिट टू में। यूनिट थ्री रहेगा आपका, इसमें आपको स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स क्या क्या होते हैं, कौन कौन से ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जिनको स्पेशल की कैटेगरी में डाला गया है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा। इसमें आपका गारंटी क्या होता है, है ना, इन सब के बारे में आपको बताएंगे उसमें। उसके बाद आएगा आपका यूनिट फोर। यूनिट फोर में आपको सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 के बारे में बताया जाएगा, ठीक है, कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल्स क्या होता है, क्या मीनिंग है, डिफरेंस क्या क्या है इसमें, है ना, एग्रीमेंट और सेल में क्या डिफरेंस होता है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा। वारंटीज़ क्या क्या होती है इसमें, कंडीशंस क्या क्या होते हैं, कौन कौन से कंडीशंस अप्लाई होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में आपको बताया जाएगा इसमें। तो इसको भी नोट करते हुए चलना, मैं जस्ट आपको ओवरव्यू बता रही हूँ कि अंदर में आपको क्या पढ़ाया जाएगा इस यूनिट के। बाकी आप लोग लिखते हुए चलना और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी स्टडी स्टार्ट कर दो। मैं टाइमली आपको कोशिश करूँगी कि आपके जो क्लासेज हैं वो आगे की भी प्रोवाइड कर दूँ, ताकि आप लोग अपनी स्टडी जो है वो फर्दर कंटिन्यू कर पाओ। ठीक है, उसके बाद आता है आपका यूनिट फाइव। यूनिट फाइव में आपको the limited liability partnership act 2008 के बारे में बताया जाएगा कि एलएलपी क्या होता है, इसमें इसकी क्या क्या फीचर्स हैं, नेचर क्या होता है इसमें, स्मॉल एलएलपी क्या होता है, डिफरेंस क्या है between LLP and partnership LLP के बीच में, है ना, इन सब चीज़ों के बारे में आपको इसमें भी बताया जाएगा। इसको भी नोट डाउन कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपका, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका ये यूनिट रहेगा। ठीक है, अब हम बात कर लेंगे हमारे डीएससी थ्री के बारे में, मतलब मेन कोर्स सब्जेक्ट थ्री के बारे में। मेन कोर्स सब्जेक्ट तीन कौन सा है हमारा, वो है फाइनेंशियल अकाउंटिंग। फाइनेंशियल अकाउंटिंग के बारे में भी मैं आपको एक बात बता दूं कि जो बीकॉम ऑनर्स का फाइनेंशियल अकाउंटिंग है और बीए बीकॉम प्रोग्राम का फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, ये दोनों सेम है, सारे यूनिट्स ऑलमोस्ट इसमें सेम है, तो परेशान होने वाली बात नहीं है। जो मैं बीकॉम ऑनर्स को क्लासेस प्रोवाइड करूँगी वही आप लोगों के लिए भी क्लासेस रहेगी। फाइनेंशियल अकाउंटिंग, बीओएम और बिजनेस लॉ तीनों की क्लासेस हमारे चैनल पे अवेलेबल है, तो आप लोग वहाँ से क्लासेस अटेंड करना स्टार्ट करो। फर्दर क्लासेस जो होंगी आपके आगे की वो भी मैं आपको जल्दी ही प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूँगी। ठीक है, क्योंकि फरवरी में आप लोगों के एग्जाम्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था आपके अकेडमिक कैलेंडर के अकॉर्डिंग, तो उसको निगलेक्ट मत करना, ध्यान में रखना और उसके हिसाब से अपनी स्टडी करना, राइट। तो चलो हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग का जो सिलेबस है वो देख लेते हैं। इसमें आपके टोटल कितने यूनिट्स हैं, तो देखो इसमें आपके टोटल जो है पाँच यूनिट्स रहेंगे। ठीक है, कौन कौन से यूनिट्स हैं अब ये पाँच, ये देख लीजिए आपका। यूनिट वन जो है वो काफ़ी लेंदी रहेगा आपका, इसमें आपको फ्रेमवर्क एंड अकाउंटिंग प्रोसेस के बारे में बताया जाएगा। ठीक है, तो इसको देख लीजिएगा आप लोग, नोट कर लीजिएगा आप लोग, मैं स्क्रॉल कर रही हूँ। इसमें आप ये थोड़ा सा लेंदी रहेगा। यूनिट टू भी थोड़ा सा लेंदी है, इसमें आपको बिजनेस इनकम के बारे में, अकाउंटिंग ऑफ प्रॉपर्टी के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में बताया जाएगा। ठीक है, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री क्या होती है, ये सारी चीज़ें इसमें आपको बताई जाएगी। यूनिट थ्री बहुत छोटा सा यूनिट रहेगा आपका, financial statement of sole proprietorship
And not for profit organisations. ठीक है, ये काफ़ी छोटा सा है, इजी टॉपिक है, आराम से कवर करवा दूंगी मैं आपको। उसके बाद आता है यूनिट फोर। यूनिट फोर जो है वो भी थोड़ा सा बड़ा है, बट बहुत ज़्यादा नहीं है, बट ठीक है। तो इसके जो टॉपिक है उसको भी नोट कर लेना आप। उसके बाद बात आती है यूनिट फाइव की। यूनिट फाइव जो है वो रहेगा आपका कि अकाउंटिंग सिस्टम जो है उसको कैसे कंप्यूटराइज़ किया जाता है, इसके कॉन्सेप्ट इसमें आपको पढ़ाए जाएंगे स्टेप बाय स्टेप।
ठीक है, बैकअप एंड रिस्टोर डाटा वगैरह क्या होता है, जैसे कि आपको पता होगा, है ना, कि किसी भी चीज़ को हम बैकअप कर लेते हैं, रिस्टोर कर लेते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में भी। ट्रायल बैलेंस क्या होता है, profit and loss account, balance sheet, GST वगैरह क्या होता है। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, ये चीज़ें आपने पढ़ी है लेकिन बेसिक पढ़ा है, यहाँ पढ़ोगे डीपली, ठीक है। तो क्लियर हो गया आपको आपके तीनों जो मेन कोर्स सब्जेक्ट हैं। अब हम बात कर लेंगे हमारे जो एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं आपके, मतलब जी, ए सी, सेक, है ना, वैक, इन सब के बारे में बात करेंगे कि इनमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने हैं। तो देखो, बीकॉम प्रोग्राम का जो मेन कोर था आपका, मतलब डीएससी सब्जेक्ट जो थे ये तीनों, ये मैंने आपको तीनों ही बता दिए। बीओएम का भी सिलेबस बता दिया, बिजनेस लॉ का भी बता दिया, फाइनेंशियल अकाउंटिंग का भी बता दिया मैंने आपको, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जी की, कि जी में जो है आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। तो जी में देखो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, आप इंग्लिश फ्लुएंसी ले सकते हो, हिंदी ले सकते हो, हिंदी भाषा और साहित्य, ठीक है, या फिर आप चाहो तो संस्कृत ले सकते हो, study of development of Urdu, मतलब आपने ऑलरेडी ले लिया होगा, है ना, जो आपने एडमिशन लिया होगा उस टाइम पे आपने जो भी सब्जेक्ट लिया होगा वो सब्जेक्ट आपको मिला होगा जी में। उसके बाद अगर हम बात करें ए सी की, तो उसमें आपको कोई ऑप्शन नहीं है। उसमें क्या है, इन्वायरमेंटल साइंस आपको दिया गया है, एक ही सब्जेक्ट है, ये कंपलसरी सब्जेक्ट सभी के पास होगा, ये बीकॉम प्रोग्राम में भी है, बीकॉम ऑनर्स में भी है, बीए प्रोग्राम में भी है, ऑलमोस्ट सभी कोर्सेज में सब्जेक्ट दिया गया है। ईवीएस की जो क्लासेस है इन्वायरमेंटल साइंस की, वो भी हमारे चैनल पे डली हुई है, वहाँ से भी आप इसकी क्लासेस ले सकते हैं। उसके बाद सेक की बात करें तो इसमें आपको तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। कौन-कौन से ऑप्शंस हैं ये आपके, फाइनेंस फॉर एवरीवन, ठीक है, कम्युनिकेशन इन एवरीडे लाइफ और रंगमंच मतलब हिंदी, ये तीन सब्जेक्ट्स हैं। इन तीनों में से आपने कोई एक सब्जेक्ट सेलेक्ट किया होगा। अगर इसका सेपरेट पीडीएफ चाहिए, जो भी सब्जेक्ट आपने लिया है वो मेरे को टेलीग्राम पे मैसेज कर देना, मैं आपको पर्सनली प्रोवाइड कर दूंगी, क्योंकि सबके पास यहाँ अलग-अलग सब्जेक्ट्स होंगे। तो मैं अगर बताऊंगी सभी के एक एक करके एक्सप्लेन करूंगी तो काफ़ी लेंदी हो जाएगी वीडियो। तो आप लोग मुझे टेलीग्राम पे सेपरेटली मैसेज करना, मैं इसका सेपरेट जो है वो आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगी। अब एक्सप्लेन कर दूंगी कि कौन-कौन से आपको इसमें कितने यूनिट्स पढ़ने हैं और क्या रहेगा आपका, ठीक है। उसके बाद वैक की बात करें, वैल्यू एडिशन की, तो इसमें भी आपको कोई एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको देखो टोटल चार ऑप्शंस दिए गए हैं, है ना, चारों में से आपने कोई एक सब्जेक्ट जो है यहाँ पे भी सिलेक्ट किया होगा। तो जो भी सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किया होगा वो हम पढ़ाएंगे आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप मेरे को मैसेज करना, मैं आपको उसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। जिस सब्जेक्ट की सबसे ज़्यादा डिमांड आएगी उसकी हम क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे हमारे यूट्यूब चैनल पे, राइट। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा अपना Complete Syllabus. स्टिल किसी को कोई डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, कुछ भी पूछना हो, आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम पे मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। तो जो सिलेबस है अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा, साथ में टेलीग्राम का जो डिस्कशन ग्रुप है वो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि कोई डाउट रहे तो टाइमली आप लोग आपस में डिस्कस करके क्लियर कर पाओ, ठीक है। So thanks for the watching this and best of luck all guys.